नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आपको मैं आप इस वीडियो में जो हूँ अभी की ताज़ा खबर के बारे में जो हूँ अवगत करवाने वाला हूँ। हिमाचल प्रदेश की लॉकडाउन में जो है ढील के बीच आज का दिन जो है वो कैसा रहा, तो काफ़ी भीड़ जो जमा हो गई थी, तो इसमें कैसी हिमाचल की स्थिति रही इसकी पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं आज की अभी की जो है अपडेटेड न्यूज़ है, अमर उजाला नेटवर्क शिमला द्वारा जो है ये अपडेट की गई है। ऊना ज़िले की ये जो है तस्वीर है, आप देख सकते हैं कितनी भीड़ जो है यहाँ पर जमा हो चुकी थी। तो कर्फ्यू ढील के दौरान ऊना में उमड़ी भीड़, फोटो अमर उजाला। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि कर्फ्यू ढील में उमड़ी भीड़, गाड़ियों में पहुँचे लोग, पुलिस ने जब्त की चाबियाँ। तो पुलिस ने जो है ये चाबियाँ जब्त कर ली हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं, पिक में दिखाया है कि कितनी सारी चाबियाँ जो हैं वो पुलिस विभाग ने जो है वो जब्त कर ली हैं। कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए हिमाचल में तीन मई तक लॉकडाउन के साथ कर्फ्यू भी लगा है। सरकार लोगों की सुविधा के लिए कर्फ्यू में हर दिन चार घंटे की ढील दे रही है ताकि वे ज़रूरी सामान की खरीदारी कर सकें। सरकार ने मास्क पहनकर ही बाहर निकलना अनिवार्य किया है, साथ ही सामाजिक दूरी का पालन भी जरूरी है, लेकिन कई जगह इन नियमों को ताक पर रखा जा रहा है। मंगलवार को ऊना में कर्फ्यू ढील के दौरान इन नियमों की धज्जियां उड़ गई। ढील के दौरान शहर में लोगों की भारी भीड़ भारी भीड़ जो है उमड़ गई। इससे प्रशासन के हाथ पांव भूल गए। लोग अपने निजी वाहनों में खरीदारी करने पहुंच गए। पुलिस के लिए भी भीड़ को काबू करना मुश्किल हो गया। तो देख सकते हैं ये जो है चाबियां जो हैं जब्त की गई हैं प्रशासन द्वारा, पुलिस विभाग द्वारा वाहनों की जब्त चाबियां। तो उसके बाद पुलिस से नियमों की सख्ती से पालन के लिए 50 से अधिक वाहन चालकों के चालान काटे, साथ ही वाहनों की चाबियां भी जब्त कर ली गई। ऊना एसपी विनोद धीमान ने इसकी पुष्टि करते हुए बताया कि पुलिस कर्फ्यू का उल्लंघन करने वालों से सख्ती से निपटेगी। एसपी ने कहा कि ढील के दौरान निजी वाहनों को लाने की अनुमति नहीं है। ऐसा करने पर चालान काटे जाएंगे और गाड़ी की चाबी जब्त की जाएगी। सामाजिक दूरी का पालन करना होगा। वहीं शाम करीब साढ़े चार बजे महतपुर सीमा पर भी वाहनों की लंबी कतारें लगी रहीं। बता दें, कोरोना वायरस की रोकथाम के चलते लागू किए गए कर्फ्यू के नियमों में जिला प्रशासन ने बड़ा बदलाव किया है। जिला भर में गैर जरूरी दुकानों को खोलने की अनुमति प्रदान की गई थी, लेकिन गृह मंत्रालय की नई गाइडलाइन में गाइडलाइन का हवाला देते हुए प्रशासन ने अब शहरी क्षेत्रों में सामान के अलावा किसी भी दुकान को जो है रोजाना खोलने की अनुमति वापस ले ली है। जिला दंड दंडाधिकारी संदीप कुमार के अनुसार दुकानदारों को सोमवार को छूट प्रदान की गई थी, लेकिन इस दौरान दुकानदारों व लोगों का समुचित सहयोग न मिलने के कारण यह आदेश वापस ले लिए गए हैं। डीसी ने कहा कि आदेश नगर परिषद ऊना, महतपुर, बसदेहड़ा, नंग, नंगल खुर्द, दौलतपुर चौक और संतोषगढ़ गगरेट शहरी क्षेत्रों के लिए लागू होंगे। उपयुक्त संदीप कुमार ने कहा कि केवल ग्राम पंचायतों के अधीन क्षेत्रों में सुबह सात बजे से ग्यारह बजे तक दुकानों को जो है खोलने की इजाज़त दी गई है। इसके अलावा पूरे ज़िले में भी shopping mall, shopping complex, hair dresser, beauty parlour, restaurant और शराब की दुकानें नहीं खुलेंगी। वहीं स्टेशनरी की दुकानें पहले ही तरह सुबह सात से जो है ग्यारह बजे तक सोमवार व गुरुवार को खुलेंगी। इसके साथ ही मोबाइल शॉप्स को भी इसी अवधि में बुधवार व शनिवार को खोलने की अनुमति दी गई है। डीसी ने बताया कि ग्रामीण क्षेत्रों में ढाबे खोलने के लिए संबंधित एसडीएम से परमिशन लेनी होगी। कर्फ्यू में ढील के दौरान निजी वाहनों के लिए अनुमति नहीं दी दी जाएगी। दूर दराज से दवाई आदि लेने के लिए आने वाले लोगों को व्हीकल की अनुमति संबंधित एसडीएम से लेनी होगी। संबंधित ऊना ने स्पष्ट किया कि जिला में अभी तक छः पंचायतें हॉटस्पॉट में शामिल हैं। अगर किसी पंचायत में लगातार अट्ठाईस दिन तक कोई पॉजिटिव केस नहीं आता है तो उसे सूरत में ही पंचायत को हॉटस्पॉट से जो है वो बाहर किया जाएगा। तो दोस्तों ये थी आज की हिमाचल की स्थिति। तो देख सकते हैं कुछ नियमों में बदलाव भी किया गया है, जिससे आपको हिमाचल की स्थिति के बारे में जानकारी मिलती है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि उन तक भी ये वीडियो पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।